Hello students, welcome back once again. आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे diffraction of light in very very less time. देखिए शॉर्ट Quick Revision series ये बहुत काम की चीज है, ये बहुत काम की चीज है भाई। एग्जाम टाइम पर हमें Quick Revision चाहिए because हमने टॉपिक को ऑलरेडी पढ़ रखा है, लेकिन हमें रिवाइज करना है तो बहुत छोटे से टाइम के अंदर रिवाइज कर दें। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर देना और जो डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट लिंक है उसको जरूर विजिट करना। आपके काम की बहुत सारी वीडियोस हैं जिनको हमने बहुत छोटे से टाइम में 5 minute series quick revision series में खत्म किया। डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक को जरूर विजिट करना। आज का हमारा टॉपिक है Diffraction of light. तो बात करेंगे कि लाइट में Diffraction क्या होता है, लाइट में Diffraction क्या होता है। इसको समझने से पहले हमें समझना होगा कि लाइट टॉपिक जो है ना स्लो हो चुका है। लाइट का नेचर क्या है, वेव नेचर है, पार्टिकल नेचर है, रे है, ये क्या है? ये सारी चीजों को समझने के लिए बहुत सारे वाद विवाद, बहुत सारी कॉन्फ्लिक्ट हुई, लेकिन Young's double slit experiment, Young's double slit experiment दुनिया का पहला ऐसा एक्सपेरिमेंट हो जिसने ये प्रूव किया कि भाई लाइट के पास वेव नेचर होता है, लाइट के पास वेव नेचर होता है। इसी चीज को और आगे जाकर के एविडेंस मिला Diffraction of light से। भाई Diffraction of light एक ऐसा फेनोमेना है जिसने ये चीज प्रूव की अगेन कि लाइट के पास वेव नेचर होता है। अब हमें इसको समझना पड़ेगा कि आखिरकार Diffraction में होता क्या है। तो जैसे आप इसको समझ लीजिए कि जैसे मान लीजिए कि अगर मेरे पास ये मान लीजिए एक मेरे पास स्लिट है, that means एक ओपनिंग है। क्या है? एक ओपनिंग। अब यहां से जो है ना लाइट आ रही है, यहां से लाइट आ रही है। अब लाइट यहां से आ रही है, ओपनिंग अगर इतनी सी है तो फिर लाइट जो है ना इतने से पोर्शन में उजाला होना चाहिए था, इतने से पोर्शन में उजाला होना चाहिए था और बाकी के पोर्शन में एकदम बिल्कुल अंधेरा, एकदम काला अंधेरा अंधेरा होना चाहिए था। लेकिन ऐसा देखने में हमें नहीं मिलता है। हम देखते क्या है कि भाई रोशनी सिर्फ इतने में आनी चाहिए थी, बाकी सारे में उजाला, लेकिन हम देखते क्या है कि भाई रोशनी इतने में आती है, है ना। रोशनी क्या होती है? रोशनी इतने में आती है, लाइट इतने में आती है। That means light इसका मतलब क्या हुई? लाइट इसका मतलब है कि लाइट बेंड हुई। लाइट क्या हुई? बेंड हुई। लाइट सिर्फ इतना ही नहीं मानती है, लाइट बेंड तो होती है। ये जो शेडो रीजन है जहां पर परछाई बननी चाहिए थी, क्योंकि उजाला सिर्फ इतने में है, है ना, यहां पर शेडो बननी चाहिए थी, यहां पर भी रोशनी हो रही है। That means light क्या कर रही है? लाइट शेडो रीजन में, ज्योमेट्रिकल शेडो रीजन में एंटर कर रही है। लाइट यहीं पर नहीं मानती। इसके बाद होता क्या है कि शेडो रीजन में भी हमें लाइट के dark and bright fringes, that means कहीं कहीं पर अंधेरा और उजाला वाला पैटर्न देखने को मिलता है, जिसको हम कहते हैं alternate light and dark pattern. तो समझ रहे हो Diffraction of light में हुआ क्या? That means light ने क्या करके दिखाया कि लाइट यहां से आई, इतने में दिखाई देनी चाहिए थी, लेकिन लाइट क्या कर गई? शेडो रीजन में एंटर कर गई। That means bend हो गई, शेडो रीजन में एनक्रोच कर गई, शेडो रीजन में एंटर कर गई। और उसके बाद आपको लाइट का alternate bright and dark pattern देखने को मिल रहा है। इस फेनोमेना को हम कहते हैं Diffraction of light. जरा एक बार जो इसको रिकलेक्ट करते हैं कि भाई Diffraction क्या है? Phenomena of bending of light, light का बेंड हो जाना और बेंड होकर के शेडो रीजन में एंटर करना और उसके बाद alternate bright and dark fringes का बनना, this is called diffraction. अब ये आखिरकार ऐसा होता क्यों है, तो जरा इसको समझने के लिए बात समझ गए ना।
ऐसा होता क्या है, इसको समझने के लिए हमें समझना होगा कि let's see ये जो लाइट आ रही है, ये जो लाइट आ रही है, हमने कहा कि भाई जो लाइट है according to wave theory light wave front के फॉर्म में आ रही है। कैसे आ रही है? वेव फ्रंट के फॉर्म में। इसके बाद लाइट जब इस ओपनिंग तक पहुंचती है, हमने इसको जूम करके दिखाया, लाइट जब इस ओपनिंग पर पहुंचती है तो वेव फ्रंट इस ओपनिंग तक पहुंचा। इसके बाद वेव फ्रंट यहां पर टकराएगा और इस वेव फ्रंट में होगा डिस्टर्बेंस। तो हमने पढ़ा है कि every point on wave front, क्या पढ़ा है? Every point on wave front act as fresh source of wave, है ना। तो इस वेव फ्रंट का हर एक पॉइंट क्या करेगा? फ्रेश सोर्स ऑफ वेव की तरह एक्ट करेगा। तो यहां पर ये वाला जो वेव फ्रंट है, ये वाला जो पॉइंट है ये अपनी अलग वेवलेट बनाएगा, ये वाला पॉइंट अपनी अलग वेवलेट बनाएगा, ये वाला पॉइंट अपनी अलग वेवलेट बनाएगा। और जब ये वेवलेट बनाएगा तो let's say ये वाली वेव भी तो यहां पहुंचेगी, ये वाली वेव भी तो यहां पहुंचेगी। तो फिर हम देखते हैं कि यहां पर क्या हो रहा होगा। यहां पर यदि एक फिक्स फेज डिफरेंस में अगर लाइट वेव्स मीट कर रही हैं तो फिर यहां पर आपको उजाला देखने को मिल जाएगा। यदि लाइट वेव यहां पर दूसरे फेज डिफरेंस में मीट कर रही हैं और आपस में एक दूसरे को कैंसिल कर रही हैं तो फिर आपको यहां पर डार्कनेस देखने को मिल जाएगी। बात समझ में आ रही है? इसका मतलब क्या है कि यहां पर ब्राइट एंड डार्क पैटर्न देखने को क्यों मिल रहा है? Because light waves आपस में एक दूसरे से जो है ना crest to crest, crest to trough, आपस में एक दूसरे को काट रही होंगी या फिर एक दूसरे का एम्पलीट्यूड बढ़ा रही होंगी। यहां से साबित होता है कि लाइट के पास वेव नेचर है। और इसके बाद यहां पर Diffraction भी हो रहा है। Diffraction का मतलब यहां पर जो है ना लाइट बेंड भी हो रही है, यहां से भी साबित हो जाता है कि लाइट के पास क्या है, वेव नेचर है। क्लियर है इतनी बात? नाउ अब बात करेंगे कि ये जो Diffraction हो गया इसकी नेसेसरी कंडीशन क्या है। क्या लाइट का जो है ना हमें नॉर्मल तो इस तरह का pattern bright and dark, bright and dark pattern देखने में नजर नहीं आता है, नॉर्मल डेज में नजर क्यों नहीं आता है? भाई हम तो नहीं देखते हैं कि लाइट इस तरह से ओपनिंग्स आ रही है और इस तरह से bright and dark, bright and dark pattern आपको देखने में नजर आ रहे हैं, तो हम नहीं देखते हैं। बोला ये कब देखने में मिलेगा? तो इसके कुछ नेसेसरी कंडीशंस होते हैं। नेसेसरी कंडीशन क्या है कि हमारा जो भी ऑब्स्टेकल है या फिर कहें हमारी जो भी ओपनिंग है, जो भी स्लिट है, स्लिट की ओपनिंग का जो साइज है वो लाइट की वेवलेंथ के साइज के कंपेरेबल होना चाहिए। जैसे कि लाइट की वेवलेंथ होती है 4000 एंगस्ट्रॉम टू 7000 एंगस्ट्रॉम। अब जैसे मान लो कि यदि कोई भी छेद, कोई भी होल, कोई भी स्लिट की अगर जो साइज है अगर वो इतना है लाइट की वेवलेंथ के कंपेरेबल, एकदम एग्जैक्ट बराबर नहीं लेकिन कंपेरेबल, उससे मिलता जुलता, तो फिर आपको ये bright and dark, bright and dark pattern देखने को मिलेगा, अदरवाइज नहीं। तो नॉर्मल डेज में या फिर हम कहें अपनी नॉर्मल लाइफ, प्रैक्टिकल लाइफ में हमें इतना छोटा होल देखने को नहीं मिलता है जहां से इस तरह से लाइट आए। लेकिन फिर भी यदि हम इस तरह से जो है ना Diffraction पैटर्न को देखना चाहते हैं तो फिर हम देख सकते हैं दो ब्लेड की हेल्प से। हम जो है ना यहां पर एक ब्लेड लेंगे और ये दूसरा ब्लेड लेंगे, शेविंग करने वाला ब्लेड, वो जिलेट मैकगार्ड नहीं है ना, टोपाज का आता है, टोपाज का, ठीक है। अब ये ब्लेड हम लेंगे और दोनों ब्लेड को इस तरह से लगाएंगे, बीच में थोड़ी सी एक स्लिट बनेगी है ना, जो दैट जिसको हम कहेंगे ओपनिंग। जब यहां से लाइट वेव जाएगी उसके बाद जो है ना, उसके बाद आपको दीवार पर, यहां पर उसके बाद दीवार पर आपको bright and dark, bright and dark डार्क पैटर्न देखने को मिलेगा। ये बात समझ में आ रही है? तो फिर हमें जो Diffraction का जो पैटर्न है वो डेली लाइफ में देखने को क्यों नहीं मिलता है? Because हमें उतने छोटे साइज की ओपनिंग नॉर्मली नहीं देखने को मिलती है, ठीक है ना। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है नेसेसरी कंडीशन क्या है, size of opening should be comparable to the wavelength of wave. अब देखो मैंने यहां पर कहा है वेव, है ना, मैंने यहां पर जो है ना वेव कहा है, मतलब लाइट नहीं कहा। तो साउंड वेव में भी जो है ना Diffraction होता है, साउंड वेव में भी, साउंड वेव भी बेंड होती है, साउंड वेव भी क्या होती है, साउंड वेव भी बेंड होती है, लेकिन साउंड वेव का बेंड होना तो हम नोटिस कर पाते हैं, लेकिन लाइट वेव का बेंड होना नोटिस नहीं कर पाते। सर एग्जांपल के तौर पर आपको ये बताते हैं कि let's say यहां से जो है ना ये आपका घर है और यहां पर आपका जो है ना गेट की ओपनिंग है, यहां पर गेट की ओपनिंग है। अब यहां से जो है ना किसी ने भाई रेडियो ऑन कर दिया, किसी ने टीवी ऑन कर दिया, अब यहां से जो है ना साउंड आ रहा है और अगर आप कॉर्नर पर बैठे हो तो आपको जो है ना यहां तक साउंड बेंड हो जाएगा, आपको ये साउंड अच्छे सुनाई देगा। That mean इसका मतलब है कि लाइट जो साउंड वेव है वो बहुत ज्यादा बेंड हो रही है, साउंड वेव बहुत ज्यादा बेंड हो जाती है। That means हम कहते हैं कि sound bending of sound wave, diffraction of sound wave can be noticed in our daily life, but why not light wave? अगर यहां से लाइट आती तो क्या लाइट इस कॉर्नर तक पहुंच पाती? नहीं, लाइट आती और ज्यादा से ज्यादा यहीं तक, या फिर मैं कहूं थोड़ा बहुत जो है ना यहां तक आ जाती। समझ में आया ना? तो लाइट की इतनी ज्यादा बेंडिंग क्यों नहीं होती है, इसकी इतनी ज्यादा बेंडिंग क्यों होती है साउंड की? तो इसका आंसर भाई है क्या बोला, size of opening should be comparable to the wavelength of wave. देखो ये जो ओपनिंग है ना, ये जो हमारे दरवाजे की ओपनिंग है, ये लाइट के साथ कंपैटिबिलिटी नहीं रखती है, ये लाइट के साथ कंपेरेबल नहीं है। लेकिन ये जो ओपनिंग है, let's say ये ओपनिंग है कितनी भाई, ये ओपनिंग हो गई मान लो 100 सेंटीमीटर, है ना। अब 1 सेंटीमीटर से लेके फ्यू सेंटीमीटर तक की वेवलेंथ होती है साउंड वेव की। इसका मतलब है साउंड वेव की वेवलेंथ और इस दरवाजे की जो वेव, जो दूरी है, दरवाजे की जो डिस्टेंस है, वो एक दूसरे से मीट करती है, मैच करती है। इसलिए साउंड वेव तो ज्यादा बेंड हो जाती है, जबकि लाइट वेव उतनी ज्यादा बेंड नहीं हो पाती। भाई ये बड़ा इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन पूछा जाता है। अब बात करेंगे Diffraction के ऊपर जो एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं तो हम कहते हैं कि भाई Diffraction जो है ना दो टाइप के होते हैं। कौन कौन से? Fraunhoffer diffraction and Fresenell difrraction. पूरे ईमानदारी के साथ कहूंगा कि 45-45 मिनट की दो वीडियोस मैंने बनाई हुई है, दोनों Diffraction और Fraunhoffer diffraction एक्सपेरिमेंट वगैरह डेरिवेशन सब कुछ कराया है, जरूर देखिए। डिस्क्रिप्शन में सेकंड एंड थर्ड आपको लिंक मिल जाएगी, उसको देखने से आप सारी बातों को एकदम ईमानदारी से धीमे धीमे समझ पाएंगे और इसका भी जो है ना और सॉलिड रीजन आपको वीडियो में बताया होगा। नाउ अब बात करेंगे Diffraction जो है दो टाइप के होते हैं, Fraunhofer and Fresnel diffraction. Fraunhofer diffraction में क्या होता है, एक्चुअल में जो है ना बड़ी वीडियोस बच्चे देख नहीं पाते हैं, 2 साल पहले अपलोड की थी लेकिन फिर भी जो है उस पर नहीं देख रहे हैं तो क्या करें, ठीक है ना। तो बात करेंगे Fraunhoffer diffraction जो होता है उसमें Fraunhoffer diffraction में जो भी हमारा सोर्स है, let's say ये सोर्स है, हाँ, Fraunhoffer diffraction में जो सोर्स ऑफ लाइट होता है उसको इन्फिनाइट डिस्टेंस पर रखा जाता है। भाई अब इन्फिनाइट डिस्टेंस का मतलब क्या होता है, यदि लाइट रेज पैरेलल आ रही हैं तो हम कहेंगे कि जो सोर्स ऑफ लाइट है वो इन्फिनाइट डिस्टेंस पर है। अब अगर एक्सपेरिमेंट करना है तो इतनी दूर क्यों रखें, फिर तो हम ऐसा कर सकते हैं ना कि भाई इन्फिनाइट अगर लाइट, अगर सोर्स पास में रख दो, लाइट इस तरह से आएगी, लेकिन लाइट रेज को पैरेलल बनाने के लिए हम लेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फिर हम कहेंगे कि भाई भले ही हमारा सोर्स इन्फिनाइट डिस्टेंस पर नहीं है, लेकिन हमने लाइट रेज को पैरेलल बना दिया, तो this source of light will act as effectively infinite distance. क्या मतलब इसका जो है ना इन्फिनाइट डिस्टेंस पर नहीं है, लेकिन इसका इफेक्ट, इसका प्रभाव ऐसे हो रहा है कि ये source of light infinite distance पर रखा हुआ है। अब यहां पर Fresenell difrraction जो होता है उसमें जब हम एक्सपेरिमेंट करते हैं तो यहां पर सोर्स ऑफ लाइट आपको फाइनाइट डिस्टेंस, एक मतलब कुछ ही छोटी सी डिस्टेंस पर रखने होते हैं। हाँ, इसके बाद देखो नो नीड ऑफ लेंस, भाई यहां पर क्या है Diffraction में जब Fraunhoffer diffraction की बात करेंगे तो आपको लाइट रेज को पैरेलल बनाने के लिए आपको लेंस की जरूरत पड़ेगी, लेकिन यहां पर Fresenell difrraction में लेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये क्विक सा ओवरव्यू आपको मिला। कमेंट करके जरूर बताना छोटे टाइम में आपको ज्यादा जानकारी मिल पाई या नहीं मिल पाई, कमेंट करके जरूर बताना। थोड़ा सा बोलने की मेरी गति ज्यादा इसलिए रखी मैंने ताकि मैं आपको कम समय में ज्यादा कंटेंट दे पाऊं, है ना, because बच्चे जो है बड़ी वीडियोस को देखने से जरूर कतराते हैं। प्रूफ जो है आपको जरूर मैं कई बार दूंगा, एक एक घंटे की वीडियोस नहीं देख पाए, ठीक है ना, तो ये साइड की बात है, लेकिन कमेंट।